इंदौर के जिस मैदान में सचिन तेंदुलकर ने दस हजार रन बनाए हैं, ये वही नेहरू स्टेडियम है जो आज अपनी दुर्दशा पर आंसू बहा रहा है। इंदौर का कोई भी बड़ा आयोजन हो, उसके लिए इंदौर का नेहरू स्टेडियम ही दिखाई देता है। कार्यक्रम के लिए स्टेडियम के सीने को बांस बल्ली से छलनी कर दिया जाता है और उसके बाद उसे ऐसे ही अस्त व्यस्त छोड़कर चले जाते हैं। स्टेडियम में रोजाना हजार पंद्रह सौ खिलाड़ी अभ्यास करते हैं और मैदान में पड़ी कीलों से चोटिल भी हो जाते हैं। यहाँ तक कि football, hockey, cricket, basketball, yoga, boxing, karate के खिलाड़ियों के साथ ही वॉकिंग करने वाले कई खिलाड़ी रोजाना आते हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट। इंदौर शहर की शान नेहरू स्टेडियम ने देश को कई सितारा खिलाड़ी दिए हैं। शहर में खिलाड़ियों के लिए यही सबसे बड़ा मैदान है, जिसमें कई खिलाड़ी रोजाना अपना अभ्यास करते हैं। इस स्टेडियम में रोजाना हजार से पंद्रह सौ खिलाड़ी विभिन्न खेलों की प्रैक्टिस करने के लिए आते हैं। लेकिन चुनाव का समय हो या फिर शासन को कोई बड़ा आयोजन हो, सबके लिए स्टेडियम ही आसानी से उपलब्ध होता है और फिर शुरू होता है स्टेडियम की खराबी का दौर। आयोजन के लिए स्टेडियम में बल्ली पटिए ठोक दिए जाते हैं, जिसके लिए कीलों का इस्तेमाल होता है और आयोजन के बाद कीले मैदान में ही छोड़ दी जाती है। तो वहीं मैदान में पानी से बचने के लिए चुरी बजरी डाल दी जाती है, जो बाद में मैदान में रह जाती है।
नेहरू स्टेडियम में किस प्रकार की व्यवस्था है, क्या चाहते हैं?
नेहरू स्टेडियम में शासन प्रशासन के द्वारा जो यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, उसको लेकर अव्यवस्थाएं चारों तरफ चरम पर फैली हुई है। आप देखें कि चारों तरफ जो ये गिट्टियों का ढेर देख लें आप, यही गिट्टी का ढेर मैदान पर जा रहा है और इससे खिलाड़ियों को इंजरी होने की पूरे चांसेस हैं। चूँकि इंदौर जिला फुटबॉल संघ की आज से स्पर्धा स्टार्ट हो गई है, आगामी समय में अखिल भारतीय स्पर्धा प्रारंभ होने जा रही है और नेहरू स्टेडियम के प्रबंधक
कीलें वगैरह भी मैदान में पड़ी हुई थी, क्या
उनके द्वारा भी हमको सहयोग मिलता है। और कीले भी कीले भी बहुत सारी उठाई गई। साफ सफाई का काम निरंतर प्राइवेट वर्करों को लेकर बुला के करवाया जा रहा है।
आपका नाम बताएं।
अलंकार रायकवार, इंदौर जिला फुटबॉल संघ प्रभारी।
इंदौर का नेहरू स्टेडियम कई आयोजनों का साक्षी है। इस स्टेडियम में कई खेल राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के साथ ही सांस्कृतिक कार्यक्रम भी समय-समय पर आयोजित किए गए हैं। इसके साथ ही इस मैदान से फुटबॉल के कई राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों ने भी शहर का नाम रोशन किया है। एक समय इंदौर के ही एक ही क्लब के चार खिलाड़ी देश की नामी संतोष ट्रॉफी में प्रदेश का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं, तो विश्व के रिकॉर्डधारी नरेंद्र हिरवानी ने भी यहीं पर अभ्यास किया था। इसके साथ लता अलंकरण व किशोर कुमार नाइट का आयोजन भी यहीं पर किया गया था।
नवनियुक्त स्टेडियम प्रभारी से जब इस विषय पर बात की गई तो उनका स्पष्ट कहना था कि खिलाड़ियों के लिए सभी काम को पहली प्राथमिकता से करेंगे। उन्होंने बताया कि बरसात के कारण मैदान का काफी हिस्सा खराब हो गया था, उसे ठीक कर दिया है। मैदान में काफी हिस्से से चुरी व बजरी हटा दी है, कुछ बची भी है तो उसे भी जल्द ही साफ किया जाएगा। इसे लेकर अधिकारियों को निर्देश भी दिए गए हैं।
बड़े नेहरू स्टेडियम में भी अभी लगातार क्या है कि वहाँ कोई ना कोई कार्यक्रम आते रहता है। तो अभी जैसे हमने अधिकारियों को बोला, मैंने उपाध्याय जी को भी बोला, वहाँ के अपने जो हेडो है उसको भी बोला, भदौरिया जी को भी बोला है। तो जो भी वहाँ पर त्रुटियाँ हैं, जैसे मैं अभी गया था तो बीच में बच्चियों ने बताया था कि वहाँ बाथरूम में टाइल्सें टूटी हैं, जालियाँ टूटी पड़ी हैं, तो वो सब व्यवस्थित अब रेगुलर में होगी। ये समिट आने के कारण हमारे वहाँ पर थोड़ा सा इधर हमारी पहली प्रायोरिटी ये है कि हमारे शहर का नाम पूरे वर्ल्ड लेवल पर हो गया है, तो इसलिए पहले अभी हमारे समिट की तैयारियों में सभी ठेकेदार, सभी अधिकारी इधर लगे हुए हैं। तो हो सकता है कि उसको हम जल्दी से जल्दी जैसे ही फ्री होंगे तो वहाँ पर सब सुचारू रूप से व्यवस्थाएँ कराएँगे।
वहीं स्टेडियम प्रभारी वीरेंद्र उपाध्याय का कहना है कि बारिश के कारण स्टेडियम की हालात बिगड़ी थी, लेकिन अब तक मैदान में काफी सुधार कर दिया है। रेत चुरी भी हटवा दिया और लगातार सफाई भी की जा रही है। कुछ काम बचा हुआ है, उसे भी प्राथमिकता से पूरा किया जा रहा है।
ये देखिए, बड़े स्टेडियम में विगत एक डेढ़ माह पहले स्थिति वाकई में ख़राब थी। बारिश के बाद में वहाँ पे घास वगैरह खूब ज़्यादा थी। हम लोगों ने ट्रैक्टर वगैरह से और घास वगैरह पूरा कटवा के उसको पूरा साफ़ कराया है। आज की तारीख में आप देखेंगे नेशनल लेवल का जो है वो फुटबॉल टूर्नामेंट अभी चार दिसंबर से सोलह दिसंबर तक होना है। उसके लिए हमने प्रतिदिन वहाँ पे तैयारी करना, घास काटना और सारी रीवैल्यूएशन का काम पूरा जो है लगभग लगभग पूरा कराया हमने।
जालियाँ भी वहाँ पड़ी हुई मैदान में कुछ कीलें और रेत
जालियाँ इस वजह से पड़ी हैं कि जब चुनाव आए थे तो जो ठेकेदार को जिनको कॉन्ट्रैक्ट दिया था तो वो स्टेज वगैरह लगाने के लिए इस समय वो हटाई थी जालियाँ, वो जालियाँ वापस लग जाएँगी वहाँ पर। और प्रतिदिन जो है वो बहुत अच्छे से बच्चे आ रहे हैं वहाँ खेलने और कम से कम डेढ़ दो हज़ार बच्चे सुबह, डेढ़ दो बच्चे, दो हज़ार बच्चे करीब करीब शाम को प्रतिदिन वहाँ पे खेल के लिए आते हैं।
मुख्य बिल्डिंग है पवेलियन के आसपास वो काफ़ी वो सीलन अभी आ रही है कुछ कहीं पे कुछ गिर भी रहा है।
हाँ, अभी छब्बीस जनवरी वापस आ रही तो उसका पुताई वगैरह का काम वापस चालू होगा।